साउथ अफरीका में अर्सदीब बने सरदार अफरीकाई बल्लेबाजों का कर दिया काम तमाम सिराज की तरह आवेश खान हुए खतरनाक एक के बाद एक चार विकेट चटकाए केल लाहुल की शुब सुरुवात 116 रनों पर ही घर में धेर हुए अफरीकाई बल्लेबाज और चट्डब फटे क्या बात है अर्शदीब शिंग कमाल की गेंदवाजी की और दिखा दिया कि अगर आप में करने का जुनून हो तो आपकी कहीं भी वापसी हो सकती है पहले T20 सीरीज उसके बाद अब वन डे में पांच विकेट का हॉल वो भी साउथ अफरीका में कह सकते हैं पहले भारती बने जो एक मैच में पांच विकेट चटकाई हो वो भी वन डे में दमाल की केंदवाजी की और शिजीव सिंग ने जबर जस्त उनका साथ दिया आवेश खान ने और टीम इंडिया को कह सकते हैं एक आसान सी जीत मिलने वाली है 116 रनों पर ही पूरी साथ अफरीकाई टीम आउट हो गई जिनके सामने लगता था कि साइज हैंडिक लासे इंडर मार्कम जैसे बड़े बड़े खिला ली हैं रिजा हैंडिक 200-300 रन बनाएंगे और टीम इंडिया को तोड़ी मसकत करनी पलेगी लेकिन भारती के इंडवाजों ने कहा जरूर आपकी बल्ले बाजी अच्छी होगी लेकिन हमारी के इंडवाजी भी किसी से कम नहीं है बुमरा नहीं है सिराज नहीं है शमी नहीं है इसके बावजूद और पांस साल बाद 2017 के बाद पहली बार होगा जब टीम इंडिया वहाँ पर सिरीग जीती ती और पिछले साल जब 2023 की शुरूआत हो रही थी उस वक्त केल लाहूँ उपर भारी पढ़ गए देखते हैं चोटी सी रिपोर्ट पे केल लाहुल की कप्तानी में भारती टीम नए सीरिसे सीरीज की शुरुआत की है साउथ अफ्रिका ने टॉस जितकर पहले बले बाजी का फैसला किया जिसके बाद टीम इंडिया की तरफ से घातक गेंदबाजी द तो फिल्फलाओं ने 33 रनों का योगदान दिया तो यह ऐसे कुछ रहा कि कोई भी बल्लेबाज 50 रन नहीं बना पाया और पूरी टीम मात यक्षो 16 रनों पर ओल आउट हो गई यह दिखाता है कि साउथ अफ्रिकाई टीम इस वक्त थोड़ी सी मुसीबत में हैं तो फिलाल से मौका मिला है और वहीं साइश सुदर्शन जिने आज डेबू कैप मिला है तो देखते हैं दोनों घिलाडी भारती टीम के लिए क्या कुछ खरते हैं लेकिन टीम इंडिया की शुरुआत जबरजस्त रही तो फिलाल आप कैसे देखते हैं इस टीम इंडिया के प्रदल्स